नमस्ते, मेरा नाम राधिका है और मैं एक स्कूल टीचर हूँ और आप सब के जैसे अभी मेरे घर में बंद हूँ, बहुत बोर हो रही हूँ। तो मैंने सोचा मैं आप सब बच्चों के साथ मेरी फेवरेट सी कहानी मैं आपको आपके साथ शेयर कर लूँ। तो आप तैयार हैं? आ जाओ पास में आ जाओ और सुन लो। तो एक छोटा सा लड़का था, उसका नाम था पिंटू और वो एक गाँव में रहता था जिसके बाहर एक बड़ा सा पेड़ था, बड़ा सा आम का पेड़ या वृक्ष। आपने देखा है कभी आम का पेड़? एनीवे anyway, पिंटू और ये पेड़ बहुत बेस्ट फ्रेंड्स थे, गहरी दोस्ती थी इन लोगों के बीच में। पिंटू पेड़ पे चढ़ता, उसकी टहनियों से टांग के कूदता, उसके यम्मी यम्मी मैंगो रोज़ खाता और उसके लीव्स होते हैं ना जो पत्ते कहते हैं, पत्तों से मुकुट बनाता। वो लोग बहुत मस्ती करते थे साथ में और पेड़ भी पिंटू को बहुत प्यार करता था। पर अभी टाइम आगे बढ़ता गया, समय आगे बढ़ता गया और पिंटू थोड़ा बड़ा हो गया। अभी पिंटू वो गांव छोड़ के शहर में चला गया काम के लिए, अपने परिवार को बनाने के लिए। एक दिन पिंटू वापस आया पेड़ के पास। पेड़ पिंटू की बहुत इंतज़ार कर रहा था, बहुत इंतज़ार कर रहा था, वेट किया उसने। वो सोच रहा था पिंटू कहाँ है, पिंटू वापस क्यों नहीं आता है। पिंटू को देख के वो पेड़ खिल उठा, बोला पिंटू जी कहाँ थे आप? पर पिंटू जी तो बहुत ही उदास दिख रहे थे। पिंटू जी बोले क्या बताऊं पेड़ जी, मेरी लाइफ बहुत ही ख़राब है अभी। मेरा बड़ा सा परिवार है पर मेरे पास कोई भी घर नहीं है। मैं क्या करूं? मैं मेरा घर मेरे घर बनाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं है, मैं क्या करूं? तो पेड़ बोला फिक्र मत करो पिंटू जी, मैं हूँ आपके लिए। आप मेरी टहनियाँ ले जाओ, आप टहनियों से अपना घर बना सकते हो। तो पिंटू खुश हो गया, वो बोला हाँ टहनियों से मैं घर बना सकता हूँ तो मेरे परि, मेरा परिवार भी बहुत सेफ रह जाएगा, खुश हो जाएगा। तो उसने टहनियाँ काट दी और वो चला गया। उसने अपना बहुत सुंदर सा घर बना दिया और वो बहुत सालों तक खुश रहा। पर इस टाइम में वो वापस पेड़ जी को भूल गया, वापस गया ही नहीं। पेड़ जी रुके हुए थे, रुके हुए थे, पिंटू कब आएगा, कब आएगा, वो मेरे मेरे आम कब खाएगा, कब खाएगा, पर पिंटू आया ही नहीं। ठीक है, कुछ साल बाद पिंटू वापस चला गया। पेड़ जी खिल उठे, वो बोले पिंटू कहाँ थे आप, मैं तो रुका हुआ था आपके लिए। पिंटू बोला क्या बताऊं जी, मेरे पास बिल्कुल पैसे ही नहीं है। मेरे परिवार के पास अब घर है पर खाने पीने के लिए कोई पैसे ही नहीं है, मैं क्या करूं? तो सेब बोला आइडिया, मेरे आम आप उतार के लेके जाओ और अपने परिवार को रोज़ खिलाओ। जो आम बच गए हैं आप बेच सकते हो और वहाँ से आपको पैसे मिल जाएंगे।
पिंटू जी बड़े खुश हो गए। सब आम लेके वो चला गया। अपने परिवार को का पेट पूरे से भर के दूसरे आम वो बेच आया। उसके पास सिर्फ़ पैसे ही पैसे। बहुत खुश हो गया वो। पेड़ जी सोचे कि अब पिंटू आएगा उनसे मिलने, थैंक यू बोलने के लिए, पर पिंटू आया ही नहीं। तो पेड़ जी उदास हो गए। फिर एक दिन पिंटू वापस आ गया। पेड़ जी क्या हुआ क्या हुआ उनको? वो खिल उठे। वो बोला, पिंटू जी आ गए, हम तो आपको बहुत मिस कर रहे थे। पर पिंटू जी वापस उदास। पेड़ जी बोला, क्या हुआ, क्यों उदास हो? तो पिंटू जी बोला, अरे क्या बताऊँ जी, मेरी लाइफ ही ऐसी है। अभी मैं इतना काम किए हुए, इतना परिवार को बड़ा किया, परिवार का देखभाल किया, घर बनाया, पैसे बनाए, पर अब मैं ये सब चीज़ों से थक गया हूँ। मुझे एक बड़ी सी नाव बनानी है, बोट, मुझे बड़ी सी नाव बनानी है और मुझे दूर यहाँ से जाना है। तो पेड़ बोला, जी हम्म क्या करेंगे अभी? तो पेड़ बोला, अच्छा आइडिया, आप है ना मेरा पूरा बॉडी लेके जाओ, मेरा तना है ना, मेरा बॉडी आप लेके जाओ, वो बॉडी से आप बड़ा सा बोट बना सकते हो और यहाँ से दूर चले जा सकते हो। पिंटू जी क्या हो गए? हाँ, खुश हो गए। उन्होंने पेड़ का पूरा तना काट दिया और एक बड़े से नाव में वो दूर अलग अलग जगह में फिरता घूमता खुश रहा। अभी कुछ साल और साल बीत गए। अभी पिंटू जी बड़े बूढ़े हो गए थे, बहुत घूम घाम के थक गए थे। तो वो वापस पेड़ जी के पास आ गए। बोला, पेड़ जी, पेड़ जी, मैं बहुत थका हुआ हूँ। तो पेड़ जी बोला, अरे आप कैसे हो? कितने दिन से मैं आपसे नहीं मिला हूँ। मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ, पर अभी मेरे पास कुछ नहीं रहा। मेरे आम भी चले गए हैं, मेरे टहनियाँ भी चली गई, मेरा तना या बॉडी भी चला गया। अभी मैं आपको क्या दूँ? तो पिंटू जी बोले, क्या बोलूँ भाई, मुझे ये कुछ नहीं चाहिए। मुझे भूख नहीं है, मेरा घर बना हुआ है, मेरी नाव भी है, मैं तो अब सिर्फ बहुत बूढ़ा और थका हुआ हूँ। मुझे सिर्फ एक बैठने की जगह चाहिए भाई, वो ही। तो पेड़ जी क्या बोले? पेड़ जी बोले, फिर तो मैं आपकी मदद ज़रूर कर सकता हूँ। ये जो रह गया है ना मेरे बॉडी का तना का पार्ट, जो एकदम ज़मीन से जुटा हुआ है, मेरा उतना ही तना रह गया है भाई, पर वो आपके लिए बहुत अच्छी कुर्सी बन सकती है। बैठिए, खुशी से आराम कीजिए। और ये कर, ये देख के लड़का बहुत खुश हो गया, वो बैठ गया और पेड़ खुश था।
ये कहानी का अंत है। मुझे होप है, मुझे आशा है कि आपको बहुत पसंद आई। इसमें अलग अलग सिखावट है, पर मैं ये आपके पास ही छोड़ती हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं मेरी सिखावट आप पे डालूँ। आप सोचिए ये कहानी से आप क्या सीखते हैं।